हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विनय और आप लोग देख रहे हैं BinayTech. तो मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ how to open fixed deposit in bank of Baroda by the help of Baroda M Connect plus app. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले आप लोग को बड़ौदा का M connect plus app open करना है और फिर यहाँ पे आप लोग को लॉगिन पे क्लिक करना है और फिर इधर आप लोग को एप्लीकेशन पासवर्ड देना है और फिर ये रहा bank of Baroda M connect plus का इंटरफेस। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बहुत सारा ऑप्शन आप लोग का मिल जाता है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन होगा फिक्स्ड स्लैश रिकरिंग डिपॉजिट, जो कि फोर्थ ऑप्शन है। इसके ऊपर आप लोग को क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो fixed deposit करके एक ऑप्शन होगा, ये टॉप वाला ऑप्शन, ठीक है। तो इसके ऊपर आप लोग को क्लिक करना है, आप लोग को ओपन द अकाउंट पे क्लिक करना है और आप लोग देख सकते हो मेरा अकाउंट नंबर ये है और मेरा अवेलेबल बैलेंस है nine thousand one hundred forty four rupees, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को स्कीम सिलेक्ट करना है, जैसे कि मैं शॉर्ट डिपॉजिट सिलेक्ट कर रहा हूँ पंद्रह days to less than twelve months, ठीक है। तो मैं फोर्थ ऑप्शन में सिलेक्ट करता हूँ और फिर इधर आप लोग को एफ डी अमाउंट टाइप करना है। मान लीजिए मैं थाउजेंड का एफ डी कर रहा हूँ और यहाँ पे आप लोग टेन्योर दे सकते हो फिफ्टीन डेज और फिर आप लोग को प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो F D account will be auto renewed on maturity slash due date, मतलब ये जो एफ डी अकाउंट है ये ऑटोमेटिकली रिन्यू हो जाएगा ऑन मैच्योरिटी और ड्यू डेट। और आप लोग देख सकते हो ये पूरा डिटेल आ जाता है और यहाँ पे अमाउंट ऑफ डिपॉजिट भी दिखा दे रहा है, मैच्योरिटी डेट भी दिखा दे रहा है, फिर टेन्योर ऑफ डिपॉजिट पंद्रह डेज, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को कन्फर्म पे क्लिक करना है और फिर इधर आप लोग को एम पिन टाइप करना है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सक्सेस दिखा रहा है और यहाँ पे पूरा डिटेल आ जाता है। मेरा मैच्योरिटी वैल्यू जो है वो एक हज़ार एक रुपये होगा, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो नीचे। तो इस तरह आप लोग इजीली एफ डी अकाउंट ओपन कर सकते हो in Baroda M connect plus app घर बैठे बैठे। तो अगर आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहा, please do like, share, comment and subscribe to my channel BinayTech. Thank you.